Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और बैंक Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और बैंक Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या बैंक Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लैटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और बैंक Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, बैंक Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 5.96 यानी लगभग लगभग 6% का फॉल देखने को मिल रहा है हमें इंडिया विक्स के अंदर में। 25 प्लस से ये रिकवरी या फॉल मैं बोलूँ, बेसिकली फॉल होता हुआ इंडिया विक्स में नजर आ रहा है, जो कि 21.50 या 21 के आसपास में रुकते हुए एक बार नजर आ सकता है। यहां तक भी अगर हम पहुंचते हैं, 21 के पास में भी अगर हम पहुंचते हैं तो एक बार लाइफ टाइम हाई फिर से तोड़ने की कोशिश हो सकती है Nifty और बैंक Nifty दोनों के अंदर में। इनफैक्ट आज के दिन में बैंक Nifty एक बार कहीं ना कहीं लाइफ टाइम हाई के आसपास में काम करने की कोशिश भी कर रहा था, पर वहां से फॉल देखने को अच्छा खासा हमें मिला हुआ है। सो करेगा या नहीं करेगा ये हम चार्ट के ऊपर समझेंगे। पहले देख लेते हैं पॉइंट वाइज Nifty और बैंक Nifty ने आज के दिन में कैसा काम किया है। 15,097 पे क्लोजिंग हुई है Nifty की एंड बैंक Nifty ने क्लोजिंग दी है 36,549।
एक जो पॉइंट यहाँ पे नोट करने लायक है वो ये है कि Nifty future और bank Nifty future अच्छे खासे प्रीमियम पे काम कर रहे हैं। प्रीमियम ज़्यादा है, ज़्यादा प्रीमियम पे काम करते हुए नजर आ रहा है और इतने प्रीमियम पे जब काम करते हुए नजर आते हैं तो एक बार थोड़ा सा प्रीमियम कम होने के चांसेस पहले ज़्यादा बनेंगे। अगर प्रीमियम कम होने का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा पॉइंट लूज आउट करते हुए Nifty future, bank Nifty future दिख सकते हैं हमें आने वाले सेशंस के अंदर में। सो, चलते हैं डेरिवेटिव डेटा भी समझ लेते हैं। कल के दिन में एनएससी में लगभग लगभग रात को दो ढाई बजे के आसपास में डेरिवेटिव डेटा अपडेट हुए थे, इसके लिए हुए हम अपने वीडियो में मेंशन नहीं कर पाए थे, लेकिन आज के दिन में भी अभी आया है नौ बजे के आसपास में, तो डेफिनेटली एनालिसिस करके आपके सामने जो लेके आए डेटा, और सरप्राइजिंगली उसके अंदर में जो डेटा देखने को मिल रहा है जिसे मैंने कम से कम तीन बार चेक किया हुआ है, long position Nifty long position जो है एफआईआई के बढ़ते हुए वो 76.28% पे पहुंच गए हैं। कल के दिन में 64.07% था। पिछले 9 से 10 सेशन के अंदर में सबसे ज्यादा आज के दिन में पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। सो, इसका मतलब क्या होता है, ये क्यों हुआ पहले वो समझ लीजिए। हुआ इसलिए क्योंकि सिस्टम में जितने भी शॉर्ट्स बने थे अच्छे खासे शॉर्ट्स कट गए हैं, शॉर्ट्स कट गए, लॉन्ग बनाया है क्या, कैरी फॉरवर्ड हुआ है करके, जिसे हम रोल ओवर बोलते हैं, रोल ओवर किया गया लॉन्ग पोजीशंस को और शॉर्ट पोजीशन को काट दिया गया। Because of that 76.28% long position नजर आ रहा है, पॉजिटिव नजर आ रहा है। बट इसे भी दूसरे ढंग से समझने की एक जरूरत पड़ती है। क्या इसे किस ढंग से समझ सकते हैं? बढ़िया है, 76.28% के आसपास में आप काम कर रहे हैं, लेकिन इतना लॉन्ग पोजीशन अगर आप 15,100 के आसपास में आपने क्रिएट कर लिया है तो 100% तो आप जाएंगे नहीं पॉजिटिव। सो यहां से पॉजिटिव कम होना चालू होगा, सिस्टम में शॉर्ट्स खत्म हो गए तो सिस्टम में शॉर्ट्स बनने चालू होंगे, और अगर ऐसा हुआ तो शॉर्ट्स जब बनना चालू होता है, या अगर दूसरे ढंग से बोलें तो जो लॉन्ग्स बने हैं वो लॉन्ग्स का अनवाइंडिंग पहले होगा। लॉन्ग अनवाइंडिंग अगर होगा मतलब क्या बनेगा, मतलब कॉन्फिडेंस कम होगा, यानी लाइफ टाइम हाई हम तोड़ेंगे या नहीं तोड़ेंगे एक बार डाउटफुल बनता हुआ नजर आ सकता है। सो, कल का सेशन फिर से देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। बट येस, जिस तरह से लॉन्ग पोजीशन 76.28% के आसपास का बना हुआ है, ये 82-83% के आसपास में जाता हुआ नजर आता है, लेकिन इसमें सपोर्ट चाहिए कैश मार्केट के अंदर में भी, जो है कि नहीं वो आगे हम समझने की कोशिश करेंगे। सो, अगर इस हिसाब से मैं बात करूं, सडनली एक दिन के अंदर में इतना बड़ा चेंजेस हुआ है, मैं इसे पॉजिटिव नहीं मानता हूं, ना ही निगेटिव मानता हूं, मैं इसे न्यूट्रल लेके चल रहा हूं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये मोटिवेटिंग मुझे नहीं लग रहा है। डेरिवेटिव डेटा के अंदर में देखेंगे तो इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में 382 करोड़ रुपीस की बाइंग हुई है, जो कल के दिन में 443 करोड़ रुपीस के आसपास में थी। एंड स्टॉक फ्यूचर के अंदर में 1654 करोड़ की बिकवाली, जो कि कल के दिन में 321 करोड़ रुपीस की थी। आज expiry day, last day monthly था, तो डेफिनेटली जो भी पोजीशन बनी हुई थी अनवाइंड की गई होगी, तो यहाँ पे थोड़े से बड़े फिगर आते हुए आ रहे हैं। इससे चिंता करने की अभी इतनी कोई बात नहीं है और न्यूट्रल व्यू यहाँ से भी लेके चल रहे हैं। आप देखिए यहाँ पे 76.28% लॉन्ग हुआ है, लेकिन इंडेक्स फ्यूचर में 382 करोड़ का ही लॉन्ग खरीदारी हुई आज के दिन के अंदर में।
एफआईआई की कैश सेगमेंट के बारे में बात करें, 188 करोड़ के आसपास की बाइंग देखने को मिल रही है। डीआईआई 747 करोड़ की बिकवाली, दो दिन की खरीदारी के बाद में फिर से अपने जो पुराना अवतार था उसी में वापस से आते हुए नजर आ रहे हैं। एफआईआई एग्रेसिव सेलिंग के बाद में थोड़ी सी कम सेलिंग कल के दिन में, और देन आज 188 पॉजिटिव फिगर आते हुए नजर आ रहा है। Even this is neutral also, and at the same time put call ratio के बारे में बात करें तो 1.35 है, कंफर्टेबल है और बहुत ज़्यादा you know oversold या आप ओवरबॉट नहीं बोल सकते इसे। यहाँ से कुछ पॉइंट ऊपर जाने के लिए यहाँ से पॉइंट बनता है, कुछ पॉइंट यहाँ से हम ऊपर जा सकते हैं। सो ये भी आपका एक न्यूट्रल जोन के अंदर में काम करता आ रहा है। सो आज का पूरा डेरिवेटिव डेटा अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो डेरिवेटिव डेटा के अंदर में इंडिया विक्स एक ऐसा है जो आपके लिए पॉजिटिव है, बाकी जो भी इंडिकेशन अगर देखने को मिल रहा है वो इंडिकेशन न्यूट्रल ही आ रहा है। लॉन्ग 76.25% ये बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग नहीं है। इसके अलावा कैश सेगमेंट की बात करें, बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन नहीं है, इंडेक्स फ्यूचर के अंदर भी बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन देखने को नहीं मिल रहा है। तो ओवरऑल न्यूट्रल व्यू आता हुआ नजर आ रहा है पुट कॉल रेशियो की तरफ से। Now I mean overall derivative data की तरफ से तो आज के दिन में हमने पोजीशन कौन सी बनाई? मैंने एक ट्रेड इनिशिएट किया था आज के दिन में, एक स्ट्रैटेजी में काम किया था जो कि मेरे फेवर में नहीं गया, लेकिन जो कैरी फॉरवर्ड पोजीशन लिया हुआ था कल के दिन में 36,500 का कॉल जो कैरी फॉरवर्ड लिया था, वहां पे लगभग लगभग 166.67% का प्रॉफिट बुक किया। कल के दिन में डिस्कशन नहीं हुआ था तो आज मेंशन कर देते हैं 266.67% का हमने कल निफ्टी के अंदर में भी जिस तरह का मूव मार्केट में देखने को मिला था उसके चलते हुए अच्छा खासा यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक किया हुआ है। सो टोटल प्रॉफिट अभी तक जब से इस प्रोग्राम को शुरू किए छः से साढ़े छः सात महीने हो रहे हैं, five lakh eighty five thousand one hundred twenty three rupees का प्रॉफिट हुआ है। एंड एग्जाम्पल्स भी हम सिर्फ दो या एक लॉट का ही लेते हैं, तो एक्चुअल कुछ और ट्रेंड होता है, लेकिन यहाँ पे क्वांटिटी एग्जांपल के लिए हम कमी रखते हैं। सो टोटल अगर आपने ये प्लेटिनम मेंबरशिप स्टार्टिंग से ज्वाइन किया रहेगा तो डेफिनेटली आप भी प्रॉफिट में ही होंगे और आपको ये सारे ट्रेड्स आपके मोबाइल पे मिल रहे होंगे। और अगर नहीं मिल रहे हैं तो eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर में आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं या तो मैसेज कर सकते हैं, ताकि मेरी टीम आपको ये जो ट्रेड्स हैं लाइव मार्केट में आपके व्हाट्सएप पे या आपके यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे डिलीवर करने में हेल्प कर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। फैब का महीना बीत गया और ये जो आखिरी महीना फाइनेंशियल ईयर का आखिरी महीना है ये किस तरफ जा सकता है, बुलिश, बेरिश या न्यूट्रल, चार्ट के ऊपर में इसे समझने की कोशिश करेंगे। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी का व्यू ऊपर कार्ड पे क्लिक करके आपको देखने को मिलेगा। Now pardon me for this graph, क्यों? क्योंकि ये कल जो निफ्टी में जो है ग्लिच आया था, टेक्निकल ग्लिच, उसके बाद का जो चार्ट बना है ये चार्ट कंटिन्यूएशन में नहीं दिख रहा है। और जो क्लोजिंग हुई थी, क्लोजिंग लगभग लगभग इस लेवल के आसपास में हुई थी। सो लेट्स से कि ये एक क्लोजिंग आपका हुआ था और यहाँ से कंटिन्यूएशन है। सो बेसिकली अगर हम देखने की समझने की कोशिश करेंगे आज के ट्रेड को, गैप अप ओपनिंग हुई और गैप अप ओपनिंग के बाद में एक रेंज बाउंड ट्रेड देखने को मिला है।
अनफॉर्चुनेट क्या रहा आज का ट्रेडिंग में? I am saying unfortunate क्या रहा कि हम इस रेंज के अंदर ही काम करते रहे, कंसोलिडेट करते रह गए, जो कि आपको 15,160 मोटे तौर पे बोलूं तो 15,150 से लेके 15,100 के बीच का ही था। सो, कल के दिन में हमने डिस्कस किया था तो ये बोला था 15,150 तक जाने के चांसेस हैं, वहां तक गए भी हम, लेकिन उसके बाद में जो हमने ऑलरेडी एक you can see this line and this line, ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ऑलरेडी हमने ड्रॉ कर रखा हुआ था, लेकिन ब्रेकआउट किसी भी तरह देखने को नहीं मिला हुआ है। क्या इसे पॉजिटिव लेना चाहिए, निगेटिव लेना चाहिए? मैं इसे थोड़ा सा निगेटिव लेके चल रहा हूं, निगेटिव के लेके चल रहा हूं। रीजन बीइंग जो कल का मूव देखने को मिला वो मूव आपको बेसिकली जिस जो पोजीशन अनवाइंड हो रही थी, जो ब्रोकर्स ने पोजीशन अनवाइंड कर दी उसके चलते हुए मार्जिन कॉल आपको अगर मालूम होगा तो मार्जिन कॉल कल हिट किया था मार्केट के अंदर में, जिसके चलते हुए बढ़िया हमें मूव देखने को मिला। एक न्यूज़ भी आ गया था जिस न्यूज़ के चलते हुए थोड़ा बैंक Nifty वगैरह में मूव देखने को हमें मिला हुआ था, लेकिन वो इतना इंपैक्टफुल नहीं रहा जो आज हमें जिसका मतलब समझ में आ गया होगा। सो, ये जो रेंज में काम कर रहा है ये रेंज थोड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये इंपॉर्टेंट रेंज क्यों है मैं इसे आपको यहाँ पे let me zoom it bit, so मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ मैं क्यों इसे इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ। So let me take you to the okay let me take you to the daily chart. इसको समझने के लिए डेली चार्ट पे चलते हैं। अब डेली चार्ट के ऊपर में आप देखेंगे तो ये कुछ दिन हमने कंसोलिडेट किया था, एंड अगर मैं इसे एक्सटेंड करूँ तो आज, आज उसी रेंज में हमने काम किया है। सो, एक कंसोलिडेशन वाला रेंज जो 15,100 से 15,000, वन, सॉरी, 15,000 से लेके 15,150 के आसपास में था, उसके बीच में काम होते हुए नजर आया हुआ है, और फिर इतना कुछ खास मूवमेंट देखने को मिला नहीं है। एक्सपायरी के दिन एक बड़ा दिन होता है, वहां पे थोड़ा मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन होती है जो देखने को आज के दिन में नहीं मिला हुआ है। ओके, सो अब करें क्या, मूवमेंट कहां पे हो सकता है? मूवमेंट होने के लिए पहले ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होना जरूरी है। ब्रेकडाउन क्या, आपके लिए 15,000 का लेवल इंपॉर्टेंट है, एट the same time 15,150 का लेवल भी इंपॉर्टेंट है। आइदर साइड ब्रेकआउट होगा, प्लस माइनस 100 पॉइंट का एक्सपेक्टेशन रखिए इसके अंदर में। इवन जब हम Option Chain पे चलेंगे तो मैं आपको बताऊंगा ये दोनों लेवल का इंपॉर्टेंस क्या है, कि Option Chain के अंदर में भी आपको ये दिखाई देगा कि ब्रेकआउट की जरूरत है। इसको जैसे ही आप ब्रेकआउट करोगे plus hundred plus you know plus minus hundred hundred fifty point का आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा। सो क्या करना चाहिए, लॉन्ग करना चाहिए? मैं बोलूंगा वेट करिए, अभी वेट करिए, आइदर साइड मूवमेंट करे तब किसी तरह का ट्रेड लेना समझदारी होगा। और अगर मूवमेंट होता है, let me write it here only, अगर मूवमेंट होता है 15,150 तोड़ता है तो चांसेस बनते हैं, जैसे मैंने 100 पॉइंट लिखा, चांसेस बनते हैं 15,250, 15,300 का एक बार टारगेट आपको नजर आवे। अगर 15,000 तोड़ता है तो एक बार फिर से 14,800 के आसपास में सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। टारगेट आपका 14,800 एंड 14,900 बनेगा। अगर 15,000 के आसपास में काम कर रहे हैं और हमने नीचे ब्रेकआउट हुआ, हमने कोई पोजीशन बनाई, तो इसके लिए स्टॉप लॉस 50 पॉइंट का ही रखेंगे जो कि 15,050 है। और अगर 15,150 ऊपर जा रहा है और हमने कोई पोजीशन बनाई तो इसके लिए यहाँ पे आपको 15,090 का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए अगर लॉन्ग पोजीशन आप बना रहे हैं तो।
Option chain से क्या निकल के आ रहा है, अगर आप Option Chain देखेंगे, हम let me make it first Nifty का। सो, हमने क्लोजिंग दी है 15,097, 15,100 हमारा एट द मनी होगा। And let me make sure कि हम फोर्थ मार्च का ही देख रहे हैं। And okay, data is change now, fourth March, yes data is change now. So अब फोर्थ मार्च का अगर आप डेटा देखोगे तो आपको एक चीज समझ में आएगा इसके अंदर में जो टेबल है। फर्स्ट ऑफ ऑल 15,100 हमारा एट द मनी है। अब पोजीशन देखिए कैसी बनी हुई है। अगर पोजीशन देखेंगे तो 18,776 लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है कॉल साइड के अंदर में। कुछ इतना ही, लगभग लगभग इतना ही लॉट आपको fifteen thousand, forty, fifteen thousand five hundred के आसपास में देखने को मिलेगा। नॉट दिस वन, 15,500 पे आपको देखने को मिलेगा इतना ही लॉट, एंड उससे थोड़ा कम आपको 15,200 पे देखने को मिल रहा है। इन द मनी में भी 15,000 पे भी 12,000 के आसपास का आपको पोजीशन देखने को मिल रहा है। पुट साइड देख लेते हैं, फिर एनालिसिस करते हैं इसके बारे में। पुट साइड अगर आप देखेंगे तो 15,000 के ऊपर में 19,766 लॉट का ओपन इंटरेस्ट, 14,900 पे 16,000 का ओपन इंटरेस्ट एंड 14,800 पे आपको 15,000 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट प्लेस कहाँ है? हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,000 एंड 15,100 के बीच में प्लेस्ड है एट द मनी पे। ऑलमोस्ट सेम है नीचे, नो डाउट इन दैट, लेकिन यहाँ पे आज 14,000 लॉट का एडिशन आज के दिन में ही हुआ है। अच्छी खासी एक्टिविटी आज के दिन में देखने को मिली हुई है यहाँ पे। सो लॉन्ग्स बने हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है, पर जो open interest, highest open interest वो 15,000 एंड 15,100 पे है। चार्ट के अंदर में कंसोलिडेशन देखने को कहां मिल रहा है? 15,000 एंड 50,150 के बीच में। सो आइदर साइड ब्रेकआउट होना बहुत जरूरी है, और जब ब्रेकआउट होगा तो आपको 100 पॉइंट का मूवमेंट कंफर्म मिलेगा आइदर साइड में। तो एक बार स्टॉप लॉस के साथ में उसमें काम करना चाहिए। रेंज क्या हो सकता है? गया वीक बहुत वोलाटाइल था और उतनी वोलाटिलिटी इस वीक में मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं। सो मुझे लग रहा है 14,800 नीचे से नीचे 14,800 पे सपोर्ट हो जाना चाहिए इस वीक के लिए Nifty को, और ऊपर की तरफ से एक बार लाइफ टाइम हाई की तरफ चलने की कोशिश करेंगे। सो, अगर मैं क्वाड्रेंट वन क्वाड्रेंट टू की बात करूँ तो यहाँ पे लॉन्ग्स बनते हुए नजर आए। क्वाड्रेंट थ्री एंड क्वाड्रेंट फोर के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे शॉर्ट्स बनते हुए नजर आए। जिस तरह से कॉल साइड में 14,060 के ऊपर में सबसे ज्यादा एक्टिविटी थी, उसी तरह से 15,100 पे 16,533 लॉट का आ, you know, सबसे ज्यादा एक्टिविटी देखने को मिला। सो 15,000, 15,100 कॉल एंड पुट साइड के लिए इंपॉर्टेंट ओपन इंटरेस्ट का काम कल के दिन में करने वाले हैं। This is all about Nifty. Hope आपको व्यू पसंद आया। अगर व्यू पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। At the same time thank you very much for watching this video. Hope आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और साथ में आप प्लेटिनम मेंबरशिप का भी बेनिफिट ले रहे होंगे। होप आने वाला वीक और आने वाली एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.